नमस्ते दोस्तों, TataMotors मीडियम और हैवी कमर्शियल व्हीकल टीम की तरफ से आपका स्वागत है इस पावर ऑफ सिक्स मॉड्यूल में। दोस्तों, हमने पिछले मॉड्यूल में देखा था कि पावर ऑफ सिक्स क्या होता है। इस मॉड्यूल में हम देखेंगे कि पावर ऑफ एनहांस्ड परफॉर्मेंस से बिजनेस में अधिक वृद्धि कैसे होती है। दोस्तों, कस्टमर के लिए अच्छी परफॉर्मेंस का अर्थ होता है कि गाड़ी एक जगह से दूसरी जगह कम समय में और कम से कम खर्चे में उचित लोड डिलीवर करे। इससे आमदनी बढ़ती है, खर्चे कम होते हैं और प्रॉफिट बढ़ता है। अच्छे परफॉर्मेंस के लिए गाड़ी में लोड लेने की क्षमता, अच्छा पिकअप, अच्छी ग्रेडेबिलिटी तथा हर गियर में उचित टॉर्क और स्पीड की क्षमता होनी चाहिए। गाड़ियों में ये क्षमता पावरफुल इंजन और हेवी ड्यूटी ड्राइव ट्रेन और एग्रीगेट्स से आती है। TataMotors के तीन powerful B S six engine से और बेहतर परफॉर्मेंस मिलता है। टाटा कमिंस के पावरफुल छह पॉइंट सात लीटर इंजन में दो सौ पचास तथा तीन सौ हॉर्स पावर्स के ऑप्शंस हैं। ये रिलायबल इंजन दुनिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाला इंजन है। टाटा कमिंस पाँच पॉइंट छह लीटर इंजन में एक सौ अस्सी हॉर्स पावर तथा दो सौ तीस हॉर्स पावर के ऑप्शंस हैं। पूरी दुनिया में अब तक कमिंस के यूरो सिक्स या इक्विवेलेंट दस लाख से भी ज़्यादा इंजन चल रहे हैं। भारत में कमिंस के एस सी आर टेक्नोलॉजी के साढ़े तीन लाख के ऊपर इंजन्स चल रहे हैं। तीसरे इंजन यानी टाटा टर्बोट्रॉन फाइव लीटर में एक सौ अस्सी हॉर्स पावर और दो सौ दस हॉर्स पावर के ऑप्शंस हैं और ऐसे पंद्रह हज़ार इंजन्स अब तक भारत में चल रहे हैं। ये तीनों इंजन्स गाड़ियों को higher power to weight ratio प्रदान करते हैं। ये तीन इंजन्स छह पावर नोड्स देते हैं। हर सेगमेंट में ऊंचे इंजन टॉर्क वो भी कम आर पी एम पे मिलता है, जिससे गाड़ी और बेहतर परफॉर्म करती है। ये मैक्सिमम टॉर्क अब अधिक आर पी एम रेंज में होता है, जिससे ऊंचे गियर में भी ज़्यादा टॉर्क मिलता है। इंजन की तरह गियर बॉक्स और रेयर एक्सल रेशियो को भी ज़्यादा अनुकूल बनाया गया है।
दोस्तों, superior B S six technology, higher power to weight ratio, powerful और reliable engines, heavy duty drive train के साथ ज़्यादा केबिन कंफर्ट, नए फीचर्स तथा व्हीकल कनेक्टिविटी से अधिक कमाई होती है। एनहांस्ड परफॉर्मेंस से मिलती है ज़्यादा प्रोडक्टिविटी, बेहतर टर्न अराउंड टाइम, ज़्यादा लोड लेने की शक्ति, जिससे होती है अधिक कमाई और ज़्यादा प्रॉफिट्स। अगले मॉड्यूल में power of lower total cost of operation के बारे में समझते हैं। शुक्रिया।